मुश्करा हूं दिए लिए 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 असलाम अलेकुम गुड मॉर्निंग महिक्ती मॉर्निंग में बहुत बहुत खुशामदीद कैसे हैं आप सब उमीदे ठीक ठाक होंगे खुशबाश होंगे अपने प्यारों के साथ होंगे और सहतियाब होंगे आज जिस चीज़ की मैं बात करने जा रही हूं मैं हमेशा देखती हूं कि modern science जितनी भी चीज़ों प्रूफ कर रही होती है वो यह हमारी नानी दादी हमें बता चुकी होती है उसमें से आदी से जादा चीज़ें जो हमें हजारों साल पहले हज़ूर सले लावले वसलम ने बता दी थी जो चीज़ों की explanation जो है तब नहीं थी अब हमें पता चल रही है और कुछ चीज़ें ऐसी है जो मारे गाओं में भी तक इस्तिमाल होती है लेकिन हम लोग मौडर्न हो गए है और अनफॉर्चनेटली यह जो जादा बिमारियां लग रही है या मसले हो रहे हैं यह इसलिए भी हो रहे हैं क्योंकि हम मौडर्न लाइस्टाइल एडप्ट तो कर लेते हैं जो के बाहर से आता है बाहर के लिए क्ला комментарie किया जाता है लेकिन यहां के climate के accordingly हमें यह वो शूट नहीं करता है जो भी बाहर नहीं चीज अजाद होती है, कुछ हरसे बाद वो पाकिस्तान में आ जाती है, उसको हम इस्तिमाल करना शुरू हो जाते हैं, बाहर के climate को देखते हुए, बाहर के environment को, social needs को देखते हुए, वो चीज डिजाइन होती है, और यहाँ पर हमारा climate, social needs, बाकि सब कुछ different है, लेकिन वो चीज जो है, हम भी यूज़ करना शुरू हो जाते हैं, और फिर उसकी वज़ा से हमें नुकसानाद भी होते हैं, तो एक ऐसी चीज, आजकल आपने देखा हो का बच्चों में anxiety जादा है, आजकल बच्चों में depression जादा है, बड़ों में भी जो है, anxiety, stress, इस patterns में भी change हो रही है, जो रोज मरा की जिंदगी उसमें भी change हो रही है, रीसंटली मैंने एक वीडियो देखी, और उसके इंदर जी बड़ी कोई नई चीज एक इजाद हुई है, जो उनको कहते हैं, weighted blankets, weighted blankets, blankets है जो थोड़े भारी होते है, तो उसमें है कि बच्चे जो रात उससे बच्चे को बान दिया जाता है, पूरा, कहते हैं उससे बच्चे का posture भी बिल्कुल ठीक ठाक होता है, और यह जो एक टेडी नीबडी common चीज होती है, वो भी नहीं होती है, आपकी कमर भी बिल्कुल सीधी रहती है, और बच्चा चौंकता नहीं है नेन में, लेकिन प्राक्टिस मेंने जादा तर यहां पर इसलामबाद में या शेरों में नहीं देखी है, यह हमारे हाँ ही होती है, गुंदक कहते हैं उसको, अच्छा यह पंजाबियों में भी होता है, मुझे नहीं पता था, अजब पठाने में तो गुंदक उसको बोलते हैं, हमारे हां क के लिए भी बनाये गए है, जिसके अंदर ब्लांकेट में थोड़ा सा वेट होता है, तो जब बच्चा सोता है, scientifically यह बात प्रूफ की गई है, कि अगर आप थोड़ी सी वेटेट चीज के अंदर जो है, सो रहे हैं, जो थोड़ी सी भारी होती है, तो आपको बुरे खाफ बहुता है, आप चौंकते भी नहीं है नीज में, आपकी डिप्रेशन भी नहीं होती, एंग्जाइटी आपको नहीं होती है, आप जब उठते हैं, तो आप रिफ्रेश्ट फील करते हैं, आपको stress फील नहीं होता, और आपकी नीज जो है, वो ज़्यादा डीप स्लीप होत होती है, अब इस एक वेटेट ब्लांकेट की जो प्राइस है, वो आपको जो है, दो सो से तीन सो डॉलर से ज़्यादा की होगी, जिसका मतलब है कि ये बाइस हजार या तैंती से जार, चौनते से जार का एक ब्लांकेट है, जब ये वाली बात मैं पढ़ रही थी, तो उसके अंदर आप जरा सा हिलो जुलो तो अगर एक साइट से गिर जाए तो पूरी की पूरी नीचे गिर जाती थी, और वो इसली होता था, क्योंकि उसके अंदर असली रूई जो है, वो इस्तेमाल की जाती थी, और एक प्राक्टस होती थी, कि सर्दिया आने से पहले एक दर जाए जाता था, फिर वो उनको बीट किया जाता था, ठाकर उसकी रूई जो है, वो फलफी सी हो जाए, दुबारा स्टफ किया जाता था और उसको मोटे-मोटे टांके लगाये जाते थे, वेल्वेट की रिजाईया होती है, वो अखसर में में मेंशन करते हूं कि जो ब तो polyester की रजाई आगी जो के गरम तो होती है लेकिन बहुत light weight होती है और recently जो सबसे महेंगी रजाई पाकिस्तान में available है वो बहुत light है बिलकुल पतली सी है बहुत जाधा light है और उसकी price रहे है वो सबसे जाधा है और वो सबसे गरम है तो आप देखें कि modern होते होते हैं हम ल कि अपनी कौन सी body की need को जो है ignore कर रहे है और उसके बाद इस तरह की solutions आते हैं एक और चीज मैंने बढ़े मज़ी की देखिए उसकी video अगर मुझे मिलती है तो मैं आपको दिखाऊंगी कि ऐसे beds जो खुद ही ठीक हो जाए कि आप सुबह जब उठते हैं तो आपको अपना bed बनाना ना पड़े हैं फिर अब को एक दब चादर जाड के टाक इन करनी पड़ती है तकिये सीधह करने पड़ते हैं उपर रेजाई जो है ठीकर ऑउब धकावर डालना पड़ता है वो आपको करने अचली के जुरूत नहीं कि अगर हम अपने बेड़ बनाने तक की जहा जहमत नहीं कर सकते हैं इतना रहत नहीं हिला सकते हैं उसके बाद फिर हम घृते हैं एक्सराइज करते हैं लेकिन जान गर के अंदर हमने हर शूब police कृड़ को यहां तै मैं आपको प्राटून जिसके अदर एक छोटा सा सर उता है उन लोगों का और एक बड़ा सा प्ए हो ठोल ही हिता हम इसलिए क्छोटे साथ चोटे हो पाउ कोब हो गया है पेट में आप खाना डाले जा रहे हैं और दिमाग तो ऐसे हम बड़ा कम इस्तिमाल करते हैं तो आगे जाके इनसानों की कुछ जो शेप है वो इसी किसम की हो जाएगी आज ही कल हम देखना शुरू हो गए कि जाद तर लोग आपको गोल नतर आना शुरू हो गए तो अपने हाथ पर इस्तिमाल कीजिए कभी कभी कोई मशीन ना होना भी जो है घनीमत होती है जिसे रीसंट्टी मैंने वो भी देखी है कि जो माल्टे से जूस निकालने वाली मशीन है क्या करना होता था एक प्लास्टीक की चीज होती थी उसके उपर आपने माल्टे को सिर्फ गोल गोल भूमाना होता था अपने हाथ से वह भी मशीन आगी है कि आप सरफ उपर हाथ रखे नीचे मशीन खुद घूमेंगी जरा सा काम तो अपना खुद कर लो इतना लेजी होन है हम शुरू करेंगे दिन एक हल्दी एक्सराइज से हमारे साथ होंगी महरीन नर्गिस जो के डाइटिशन है और आज में यह बता दू हम डे जो मनाने जा रहे हैं और जितने भी डिफरेंट किसम के ओल्स है औलिव और अल्मंड ओल है आपके पास सेसमी ओल है जितने भी इन सब की हम यहां पर बात करेंगे उनके क्या फवायद हैं उनके कोई मुक्सानात हैं कि नहीं खाने पीने में कौन सा इस्तेमाल किया जा सकता है बालों के लिए सबस्दा दमुफीत कौन सा है आपके चेहरे के लिए बॉडी के लिए नाखुनों के लिए हर चीज के लिए सबसे अच्छा ओयल कौन सा है इस पर हम बात करेंगे हमारे साथ होंगे शेफ वसीन जो के बना रहे हैं cowboy chicken आज और sesame hole Chinese chicken यह दो चीज़े जो हैं आज बनाई जा रहे हैं हमारे साथ होंगे dr. शेरबानो जो की dermatologist है और साधिया जो beautician है चाही गिराने लगी थी तो यह सारा हमा के लिए मुफीद हो आपके skin के लिए मुफीद हो हमसे शेर कीजे और खाने पीने में जो भी आप oil इस्तेमाल करते हैं तो आज oil related day हम मना रहे हैं और आप सभी हमारी यही बात होगी कहीं में जाएगा चोटी सी break के बाद हम वापसाएंगे और स्टार्ट करेंगे अपना द सधागाइ do my He exam Hack the morning sorry सवरी अमसर अपनी भी बात् Software कर रहे होते हैं हमाने साथ है रुकसार केसी है अटॉ आप 치क टागा किया करने जारे है माज आज के लिए मेनत करने ही पड़ती है लेकिन आपके जो है डिद्यूस हो जाता है अच्छा एक और चीज जो मैंने पूची थी रिसनली मिन इंस्ट्रक्टर ने बताई थी कि अगर आप जा के सिर्फ मशीन जिए रहे हैं जिम के अंदर तो हो सकते हैं कि अगर आपका वेट 60 था त करने चाई अब करने मैं स मश्यार्ण के सब्सक्राइब करने कि ओसे और अपका वेट अवो भी त्यूस होता है और चिसेने वेट इस नहीं ए रहे हैं धिकन फिर्ये लेकिन एप लेकिन खरने करने तो प्रशली रहें पड़िए पार तो प्रम दो थे शली इंगर हैं उसमे कि एक वियुष में अरुट मीजी तौ यह आपको इस अशुन रखे लिए तो इसक्रूप है तो नहां चौन लिए जेँ भीजिजिए तो इसार इसलिए तो इन हो आपको शॉक्सार की क्वेशे कर सकते तन। कि बरिनिंग नहीं होगी तेंग फिप्टीन फिर आगे आगे आप उसको बढ़ाते जाए थैंक यू सो मुच रुखसाई ताइम एक छोटी से ब्रेक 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 वादम आप साथ में एक बार पिल खुशाम देद मुझे जॉइन किया है यहां पर दो बहुत ही खुबसूरत खवातीन मेहरीन और साधिया असलाम लेकुम असले कम संदेश कैसे हैं यहां आप कुछ माशन एति प्यारी लग एं यहां तेंक बहुत दर सेविए और आज कल तो श्री जो मौसम चल रहा है जिसके अंदर उस दन बारिश हुई और वो कैसी बारिश थी बिलकुल पता ही नहीं चला अकसर लाकों में तो हुई भी नहीं अब बड़े सिलेक्टेड लाकों में तो हुई भी नहीं है वहां के दुआएं जादे जल्दी उपर पहुंचती है नल्गस निकल के बाहर देखा ओं पर और के कहां बार्ष और घर के भाइन होनी थी कुछ आजिकल जो फू राहे है उसमें जूश नहीं है तो मिज याद है कि दिसम्ब्र तक मांटे को अलने के बिलकू वार शुरू है और उसका सही जूशी बड़े वाले कीनू जो है नहा आ प्रूटर्स है और वो पता नहीं के लिमू के जगा इस्तमाल करने हैं यहां बारिश ही नहीं होंगी तो फ्रूट पी तो चाइना से याएगा और फिर वहां से दौा है कि सही खुलके जो है तो बारिशों इसके लाव सुन्दस बिमारिया इतनी ज़्यादा हो रही हम डेली से इसे पैशिंट्स को रिसीव करें और वो चीजें कि उनके साचे वह पैशली जो पैशिंट्स हैं मार्ट एप्रिल में जो देखा करते थे के पेशिंट्स को वह प्रॉब्रम्स ओरती वह अभी यह डेसमबर में होनी शुरू हुए है तो समें डाइनेस की बहुत उगे अ और ये जो है इस साल केते हैं कि दुनिया ने ये सेकंड होटेस्ट ऑक्टोबर देखा है कि जितनी भी हिस्ट्री है ये हजारों मिलियन जब से दुनिया बनी है ये दूसरी दफा जो है ऑक्टोबर था जो सबसे ज़ादा गरम गुसला एवना ऑक्टोबर में ठंड हो जाती ह है तो हम स्टार्ट करते हैं बालों से ठीक है और उसके बाद आइस्ता इस्ता चेहरे के लिए सब के उपर जो है करेंगे सबसे पहले तो एक बेसिक सवाल में पूछना चाहूंगी कि ओईली स्किन जिनकी होती है उनको क्या ओयल रेकमेंट किया जाता है बालों में लगाने है तो उस दूरत में आपने घंटा दो घंटे से जादा आपको ऊइलिंग करने ही है एप यह हमक्राइफे तो चीज़ के लिए और इसरा किन जालिये और लगाने के बादे हैं अगर आप में उपर आपके इनव कर लेते हैं तो उसको बार-बार रिपीत करने की ज़रूरत अब अफिर आपनी रोज टेल लगाना और लगाके सौ जाना पे सुबों अब भॉश कर लानी घंटो घंटो आपने ऑफ्टे आप जाना नहीं सोना आप गंटा दो घंटा लगाया उसको वाश करें और हफ़ते में एक दफ़ा मैक्सिमम आपने उसको वाश कर लें अगर आप समझते हैं कि मीडियूम टोन है आपकी बस मतलब कि कॉम्बिनेशन स्किन है आपकी तो उस सुरत में आपने जो हफ़ते में आप बेशर दो दफ़ा भी कर लें और तीन चार घंटा लगा लें अगर अपस्टिमम अब्सॉर्ब्शन जो इसकी होती है वो आदे से एक घंटे के अदर हो जाती है उसके बाद वो सर के ओपर वस पड़ा है वो मजीद फाइदा आपको नहीं दे रहा हुता है जिनको जिनके ऑईली बालों से ऑईल निकल रहा था आपको नहीं होती है तो वो ऐस इसके मौसली बाल ऐसे हैं कि आउयल निकला तो उसमें हमें ऑईलिंजरूर कनी चाहिए जैसे ज़िए उसमें हमें आप से पूछते इसके बार में मैसाथे कॉलर है अस्सलाम लेकुम कैसी है आप ? अलजा की शुकर है ठीक हो ठीक ठाख अच्छा जी मुझे कोई टोट का बताएंगी आप ऑईल का हाँ मैं तारा मीरा के ऑईल का टोट का बता रहेंगी जी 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 जुरूर बताएंगे अलर्जी के लिए गले में अलर्जी किसी किसम कि अलर्जी ओ, खारिश ओ, टारा मिरा का तेल के पांच कत्रे दूद में, अजित बुध है अगले बुध, फिर अगले 3, मतलब हफते bacteria, तीन दो करते है तीन हफते हैं अब फार आपने eszुली है हर बुध को हार बुद कुल पांच कत्रे डालने है तारा मेरा के तेल में दूद थोड़ा से नीम गरम दूद में आदा कप दूद दाले अच्छा इससे गल्ले की खराश ही ठीक हो जाएगी हर चीज ठीक हो जाती है हर किसम की अलर्जी से अफाका आता है वाँ जबर्दस यह तो मैं फॉ मैंने यह ऐसान किया है हमें बता के तोटका है में नोट डाउन कर रही हूं थाइंक्यू सो मच्छ अच्छा तारा मीरा के तेल कड़वा तेल होता है नहीं की जो है तो इनोंने बिलकुल बात की है आप आप देखिए कि और यह दूद भी और यह दूद भी दोनों ही चीज मैं पॉरण इसिमाल करें गले की खराश तो हर किसी को आज कर अपने तारा मीरा का जो है तेल का बताया और वो जो है थोड़ा सा जलाता है स्किन को तो वो मुझे थोड़ी सी वो मुझे बात भी आदागी कि अगर कहीं पर भी आपको राश हो रहे हैं या ऐलर्जी है या को अगर को तो अगर लगा ले तो उससे जो है आपकर यह मिसां खुत आपकर ना कोई मेडिसन उती थी और उस टाइम पर कोई इतनी कोई साइंस भी कोई एडवांस नहीं थी वहां पर लोग अपनी मैकसर सोचते हूं कि ट्रीप्मेंट किस तरीके से होता था तो यहीं वो ची एक अगर आपकोई मस्कुलर पेन है हलका सुसको नहीं कर लोग ऑफने कर लिका और आप देजिए रिल अपने पर पिलकुल आपने जो यह जो मस्वल कोई पर ट्रैच है हलका सुसको इसे मसाज किया आपका पें पिलकूल रीलीफ हो जाता है तो आपको इतनी जादा है है बिल्कुल ठीक ठाग आप कैसी है आला का शुकर है फिर्स फॉर्स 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 आम लेकुम बाकि आपके वी जो भी साथ बैठे हुई जी जी हम से कोई सवाल पूछेंगे हमारे सवाल का पहले जवाब देंगे हमारे साथ होले हैं अभी तो मैं कि अपको नहीं है प्रोग्ज़ कर साथ में पैसर रिधाना अभी सबड़त पिस्तिवय।Что प्यंहें से फॉर्स क्या है है था है जो महां में चेख में लेता हैं ≤ तो जब से मैं इसलामबाद मूफ किया है तो मेरे बाल बहुत अज़ा ड्राइब के हो गए इसलामबाद के पानी हो तो वैसे ही सब करस्ट करते है मारिया डॉंट चुरी हम लोग अभी एक और बनाएंगे और इंशाला उसाइल से आपका ये प्रॉब्लम फोरन दिनों में सॉल्व हो जाएगा ठीक है तो हम याँ पर ऑईल बनाने लगे उससे आपका हेर फॉल जो हो जाएगा अच्छा बालों के लिए अगर ऑईल की बात कीजए तो सबसे बेस्ट तेल कौन सा है अच्छा सुनतस जैसे इन्ईों अभी कोलर ने कुएस्ट्चन किया और उन्ने टारैक जो हेर फॉल की जैसे इनों बात की है तो मैं दू जीज़ों पर रॉष्टनी डालना चाहूंगी एक यह होता है कि हम जैसे हेर फॉल की बात होते हैं या कोई भी ड्राइ स्किन की बात होती हम एकदम से external remedies पर जाना शुरू हो जाते क्यों आइलिंग करें या शैंपू कौन सा यूस करें या चलेंजी प्रोटीन ट्रीटमेंट करा लेते हैं पालर चले जाते हैं मैं सबसे पहले फोकस करते हूं कि आपकी खुराक अच्छी होनी चाहिए यानि आपकी डाइट अच्छी हो आपकी नींद अच्छी हो आप इतनी जादा परेशानी में आप ना हो आपका internal factors को पहले आप देखें ताकि अंधरूनी तोर पे आप strong हो और हेर फॉल के लिए सबसे पहले कोशच करें कि प्रोटीन डाइट का इस्तेमाल करें जानी चीज़ под unless प्रोटीन sources अच्छी होती है अंडाओ हो गया गोषट हो गया फिश हो गया या विन्टर्स में फिश का ज़ाधा से जदे है इस्तेमाल करें नाशने में एक्स जरूर लें वो लोग जो कि अपनी डाइट में जादा तर जिंक का इस्तेमाल नहीं करते या किसी किसम के कोई सब्टिमेंट से इस्तेमाल नहीं करते और बस सोचते हैं कि हम ये सब कुछ कर लेंगे तो बाल ठीक हो जाएंगे कि सबसे पहले अपनी हाइडरेशन का पानी का इस्तेमाल करें अपने आपको अंधरूनी तोर पर स्ट्रॉंग करें उसके बाद पर आपने जो है तो एक्सटरनल फेक्टर्स पर जाना है फिर आप उसमें शेंपू करें उसमें पालर करें उसमें फिर आप जितनी आपकी आईलिंग वो सारी चीज़ें आपने करनी है आईलिंग के जहां हम बात करते हैं वहाँ पर आपने डिफरेंट किसम के आईल्स जो हैं वो आपने लेने किसी एक आयल पे आपने नहीं रिलाए करना कि ये आयल मैं जो हूँ तो यूज को लाइक मैं हमेशा रिकमेंट करती हूँ कि आप 3-4 किसम के आयल को मिक्स करके शेक बनाके अपने पास आप रख लें ताकि अगर आप एक दफ़ाप सरसों का तेल लगा रहें एक दफ़ाप कोई और जैतुन का ये कोई भी मुखलिफ किसम के आयल साप शेक करके रखे और एक दफ़ा लगाएं ताकि सिंगल टाइम में आपको तमाम तेल की तासीर मिल जाएं अगर आप कोई समर्ज में यूज करें तो कोकोनेट का ज्यादा इस्तेमाल कर लिया विंटर्स में आप अगर चले गए तो वहां पर आप कोई भी जैतुन का सरसों का आप उठाएं और आप इस्तेमाल करें बिल्कुर हलका से स्कैल्प में आप लगाएं उसको छोड़ दें और आपके बाल खुद बहुत आपके हल्दी शुरू हो जाएंगे क्योंकि जो आइल्स होते हैं वह भी बैसिकली आपकी स्किन को मॉश्टराइस करने के लिए होते हैं और आपकी डाइट में जो प्रूटीन होती है वो आपकी हिर जो होती है एक दो चीज neighboring practical कैल आ रहा है वह जो चीज क्या जो रूक्त के स्कैल्प आपके लिए गर गिर रहे है तो फॉलीकलte से किर रहे है तो जो पेले बचाना है इस चोटी सी ब्रेक के बाद वेलकम बैक जमेक्टी मॉर्निंग हमें जोईन कि एक और खुबसूरत खातू जोईन कि एक और खुबसूरत खुद थाटू है देख इवर्क्स एवरी टाइम दॉक्टर शेरवानो कैसी हैं? बिल्कुल ठीक अलहम दिरलाब कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाकूँ अज आज आज आफ़ माशा लूदा बहुत अची लगही है, बहुत अच्छी लगही है यह एरम ने मेरा हैरस्टैल बनाए है, अबस आब को बता दूए है अगलत करती है अब अच्छी मेक अपार्टिस्टेम को हम आज बात करें हैं और एक और जो रिसेंटली बहुत जादा मशूर हुआ है और कंसिरबली इक्सपेंसिफ है बाकी सारे ओइल से वह है और अरगन और उसका जो है मैंने बालों के लिए और यूजिली मैंने देखा कि वह लीवन और बाकी सारे जो ओईल्स है वह आप लगा क अरगन और अरगन और यूजिली इस जादा तर जो मैंने देखें वह आप बालों में बाद में लगा ले या थोड़ी से बेस में मिक्स कर ले हर चीज के अंदर जो है वो लीवन है तो उसके बारे मुझे कुछ बताएंगा वाद अच्छा टॉपिक सेलेक्ट किया कि यह व जो लोग यह बना रहे होते हैं उस पे पर्टिक्यूरली लिखा होता है कि यह इस मकसद के लिए है तो आपने यह इस चीज को फॉलो करना है कि जहां पे हेर ओल है उसको हेर के लिए यूज करना है जहां बाड़ी ओल है उसको बाड़ी के लिए यूज करना है तो तो यह ज आपने बहुत जबरदस चीज है, एक जर्मनी में बहुत बड़ी कंपनी है, उसका में नाम नहीं होंगी, it's a very big brand, उसने दो ओयल सेलेक्ट करके, अपने मेकप में वो ब्रैंड उसमें डाला है, एक अरगन और एक लिवेंडर ओयल, I think I know which one you are talking about, exactly, so these are two very famous oils, which are creating a huge market in the cosmetic world, Argan oil की खुबसूरती है, exactly वही बात है, अगर नहाने के बाद लगाएंगे, दो तीन drops, dull, rough air, जिससरह हम लोग आजकल खावतीन, dye bot करती है, मैं अपनी भी मिसाल दूँगी, तो उसमें हमारा बाल बिलकुल इससरह जाडू की तरह बन जाते हैं, और जब आपके बाल वेट होता है, नहाने के बाद, सिरफ तीन-चार कतले रहें, उसको as a serum use करें, 3-4 drops, that's it, make-up में it is used as a primer, के पहले लगा लो, even make-up के बाद, foundation आप लगा रही है, और उसके बाद, अगर आप चाहरें के glow आपकी skin पे, और एक dull look ना है, use few drops of oil on your face and blemishing effect, बिल्कुल, बहुत खुबसूरे तर आपकी जाने से glow करना शुरू हो जाती है, बिल्कुल, अच्छा, एक और चीज आ रही है, जो मेंने देखा है, के elixirs उनको कहा जा रहा है, तो और उसके अंदर यहां पर आप देखेंगे, जो ड्रॉपर में, यह खात इसके अंदर fatty acids है, fatty oils है, सबसे बहतरीन इसकी quality है, anti-aging के तर पर इस्तिमाल किया जाता है, जो लोग 20, वो age है, 20 साल, हम लोग कहते हैं, जवान है, लेकिन 20 के बाद, aging process start हो जाता है, आपके skin में, प्रॉपसूरती के आपके हाथ में है, आपके हाथ में प्रिजर्व करनी है So, be very careful, 50 के बाद, कुछ नहीं कर सकते हैं, बहुत कर सकते हैं, जवान है, मैं अभी कभी कोई cream लेने जाओ नहीं, बोगती से बिजर्किन है, अभी नहीं चाहिए, झाईन जो है, अँजेंज है, लोग कोवाजिन, वो डी जनएट होना है, 20 के बाद, 20 के बाद, 20 के बाद, और भूल्षिक बिल्कुल और दिस कछलर होना सुरू हो जाते हैं अपको लगता है कि यह जल्दी ने लिए बाइस किने बाइस कि बहुत जल्दी एज करते है कि इसलिए best बस्ट जो आप का a present topic बड़ा होता है वो आपके लीचे डर्मस तक नहीं जा सकता यहाद रखें ओयल पार्टिकल साइज इतना चोटा होता है कि आप उस ब्लेंड भी करें वो आपकी लीचे लोड लेयर ऑफ स्किन जिसको हम डर्मस कहते हैं वहां तक वो पनेटरेट कर सकता है ऑचे लेकिन यहाँ पर गी ही जब हमकित अपकी बात करते हैं तो जब हम उईली स्किन की बात करते हैं तो चार पैसे लगा के वो आपको दो महीने तीर महीने राम से काट लेता है tea tree oil is for acne based skin ठीक है anti-aging properties है उसके इलावा आपको olive oil जो specially extra virgin olive oil है that is very effective for your dry skin old age में तो जरूर इसकी malish rat को करें scalp में हमारे पास कुछ तवाईया ऐसी होती है जिसके अंदर olive oil के अंदर एक हलकी सी दिवाई हम लोग मिला के एक formulated form में होता है वो patient को देते हैं तो वो आपकी flaky skin जो बिमारिया होती है ना आपकी skin की उस वो बहुत जल्दी रिव हो जाती है तो ये और तीसरी very important thing जो general information में देना चाहती है market में बहुत expensive oils होते है आप उस पर जरूर पढ़ा करें कि इस पर cold press लिखा होता है जिस पर cold press हो which means कि उसके अंदर इतनी ज्यादा antioxidants की तादाद आ चुकी है कि वो आपकी skin को बहुत बहुत फाइदा दे सकती है और जब आप fresh oil लगाते है कोई भी आप Tara Meera या चमबेली का तेल है they are good, अफादियत अच्छी है चमबेली का तेल लगाने से पहले जरूर जरूर इस तीज का खास हाल रखें कि पैच टेस्ट ऐसे मैंने आपके पहले प्रोग्राम में का था हलका सा रिस्क पे मसाज करके देखें अलैसम्सलाम, आपी केसी है? मैं बल् Between Teeak आप केसी है? आपी मैं तीक्ताव थीज आपके एमादियर्स कीच्टन पूच्छन पूच्छन पूच्न विपूच्छन मैं पूच्छन आपके मैं यृ स्टियू की जरुछन था रखें जाये है यह जाये शफिताय नहें उन्हेम करना अँछी ट्रह बताए है तो फोटणे तो हम दो किसे फुराख मिनौ इस्तिमाल करना है जी है रहा अच्छा ब्लेंट किया है, तो दवाया क्या दें और फिर अगर कुछ पह नहीं होता है तो आपने पाला में कवर केसा करता है अगर नहीं हो रहा तो आपने तीनो जो है और आपने पहर को बता है So the problem which she is wasting is known as acne, acne को हम different forms में डालते हैं अगर वो गढ़ा छोड़ती है, गढ़ा ना छोड़े, पिग्मेंट छोड़ती है Exactly, cystic acne होती है वो गढ़ा छोड़ती है, ठीक है Acne के proper treatment होता है, परे तो हम लोग एक history लेते हैं मरीज से proper कि आपके hormonal imbalances की शिकायत तो नहीं है उसको rule out करते हैं, उसको treat करते हैं, जिसको हम PCOS करते हैं तो उनको treat करना लाजमी है तीसरा ये मैं आपके हर program में, evening programs में भी कहती हूँ Do not apply whitening creams, please बड़े मिश्कल से मानेंगे ये तेके शिर्भान में, ये हमारी society का मसला है, अगर हम गोरे नहीं होंगे तुमर रिष्टे नहीं आएंगे तीसरा और हम पसंद नहीं होंगे मैं अगरे नहीं होते आप मासा अलहाला बला मिया नहीं होते, यहाँ पर इतिहीं होते ही इनगा और हम रहे होंगर होना मुझे भी शौका है क्योंकि मैंने भी फाउंडेशन रगाई है मैंने तैन नहीं लगाई है जैसा भी मेरा कलर हो मुझे शॉक है आपका हग है एक सेफर मेथेट्स होते हैं मार्केत में एक सेफर क्रीम्स होते हैं फॉलो देम बलकुल नमबर वन लव यॉर्सेल जो आप हमेशा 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 एक्जा लेती हूं यह खुबसूरत है जो टाइम के साथ खतम हो जाते हैं यह बीस के बाद इन उन में शॉक देगी है कि आपके बीस के बाद में शॉक दीप हाँ तो यह आप तो लोग पास्ट है इस तनी खुबसूरत मेरी क्रीम काम नहीं करी कोई कोई time period होता है कि जब तक पो काम नहीं करी एक होती है जिसमें हम oral medications भी देते हैं topical cream भी देते हैं इनका combination होना बहुत जरूरी है तीसरा यह मरीज की compliance जिसका मतलब है कि मरीज को sabar का tahammul का मजाहरा करना बहुत जरूरी है क्योंकि Acne वो treatment is इसमें 3-6-12 मा लग सकते हैं so what people do they keep on changing the doctors यार मैं ठीक नहीं हो रहा हूं they keep on changing the regime, doctors आगे regime change कर देते हैं तो body को गुसा आजाता है कि यार react कर जाती है कि यार रदाफ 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 रजीम भी change हो रही है patient पी छोड़ा treatment so then you know it comes to the same thing और दूसरे यह आप निशान की बात करें please मैं बार बार आपको यहां पर बताती हूं के extractions होती है, बिलकुल होती है लेकिन doctors जो है proper sanitization के साथ proper instruments के साथ करते हैं जो आप नाखुनों से prick करते हैं नाखुनों से प्रिक करते हैं नाखुनों से प्रिक करते हैं जिसका मतलब है कि आप एक्स्कोरियेट करने हैं और वो पर्मिनिट आपका काला निशान के दभा चोड़ रहा है वो फिर हम लोग के लिए बड़ा चालंजिंग होता है treat करना इनको आप कुछ रेकमेंड करना चाहें कि वो फिलहाल के क्या करें वो फिलहाल तो definitely आपके oils की बात हो रही है तो आपके tea tree foaming face washes वाज़ कुल होते हैं उनको follow करें दूसरा oral treatment आपकी acne को देख के दी जाएगा इन्वेस्टिशन जूरूर करा ले इनको को salicylic acid राइट? वो होता है? प्लीज एवाल्यूट यरसेल्फ अगर इन्वेस्टिशन की ज़रूवत होगी वो कराएंगे वाल्यूशन के बाद के आपके किस किसम की acne है उसके बाद हम cream स्काइब करेंगे ठीक है आपको जो हमने उपर उपर वाला treatment हो बता दिया है लेकिन साथ में यह चीज़ बहुत क्लियर करनी होती है कि acne की treatment में सिफ एक diet plan नहीं होता यानि कि आपकी diet इतनी जादा matter नहीं करती आपकी acne treatment में जितना कि आपका proper medical treatment आपका matter करता है तीन चीज़ें आपने जो हैं तो diet में बहुत जादा care करनी होती है नमबर वन यह कि आपने पानी बहुत जादा पीने है ठीक है यानि कि अगर आप winters में ले नॉर्मल हम कहते हैं कि seven to eight glass per day में पीने चाहिए तो acne prone skin को ten to twelve glass at least पीने चाहिए दिन में और गर्मियों कि अगर हम बात करते हैं तो 15-16 glass पानी जरूर पीने है आपको लग रहे है कि skin में मुझे थोड़ा एकनी प्रॉब्लम है नमबर टू यह कि जितने भी oily foods होते हैं deep fried हो गए, french fries हो गए, junk food हो गए यानि वो तमाम चीजें में जिसमें आपको लग रहे है saturated fat बहुत ज्यादा है ठीक है उसको आपने totally avoid करने तीसरा यह कि आपने ज्यादा से ज्यादा आपने वाइटमेंज और मिनरल्स की चीजें लेनी है जिसमें fruits और vegetables बहतरीन हमारे पास example है तो यह तीन चीजें पानी है आपने बेहद इस्तेमाल करना है oily चीजें आपने कम से कम खानी है और तीसरी चीजें यह कि आप तो fruits and vegetables का बहुत जादा इस्तेमाल करना है in addition plus आपके proper sleep होनी चाहिए आपका rest अच्छा होना चाहिए आप बहुत जादा stress में हर वाकत anxiety में आप परेशान है यह चीजें भी आपको खराब करने करें अगर आप यह चीजें अगर आप योगर्ट का बहुत इस्तेमाल करते हैं तो क्या वो acne जेनरेट कर सकती है क्योंकि बहुत साथ है जो spicy जो यह तीक मिर्च मसाले वाले खाने होते हैं आम तोर पर यह combination में आदे और ऐली आइटम्स के तो वो दोनी चीजें जब एक अंट्रास में क्योंकि हम मिर्चे वैसे तो नहीं खाते हैं हम किसी खाने में मिर्चे जो है तो डालते हैं तो अस तरह से गॉर्मा बर्यानी तरह से तो खराब होती है हम उसको रगमेंड करती हैं कर योगर्टा उसकी आप ता योगर्टने है तो दम किसी भी लूगर्ण नही खाती है को लिए प्रहसे कि योगर्टमे पर नहीं तु बाहिते हैं अभसे उसकी एक दफवए तो झाल से एक् vil ак like विल्कुल ठीक है और विदिन थी टाइम उसके जो एकनी बिल्कुल फ्लाइट होगी उसके सारे निशान हतम होगे अच्छा रुड्यू बिलीव के योगर इतना एकनी के लिए खाने से और बैटर है कि अगर खाया जाए तो लेकिन जो बचियां होती है इसकिल कि नहीं भी ख मुझे मसालों का तो मुझे मसालों का तो मुझे रिलेशन ऐसे लगते है कि अजब बहुत जादा मसाले खाते हैं तो आपके मैदे में भी तकलीव शूरू हो जाती है एसिदिए प्रोडियूस करता है और फिर योगर्ट और दूद एक ऐसी चीज़ जो के बेस है तो उसको फ्लाट आउट करता है मतब आपका मैदा भी जब खराब होता तो थंडा दूद पीने को कहते हैं वह मैं कि मैजब अब बात करता है लाइवस्टाईल की अको मोर्ण ग्रूमिंग आपकी डृसिंग आपका खाना पीना पर सोना जागना परसनेलिटी में आपके जाएगा तर दाट आट रियाक्टिविट इसमें प्राबबली मेरे साथ थोड़ा जाधा होता है पर जंक फूट इस तरा आपने का आपको आपसलूटली अवाइट करना है युज इन रिटना जाधा एक तो और मैं कहते हूं ये खाने सारे ओल में ये डीजल में पकते हैं य क्योंकि वो और पते नहीं सदियों सदियों पड़े रहते हैं और उसे कंदर चीजें फ्राइए हो रही हैं अप सोचें जिब वो खाने आप खायेंगे तो आपका क्या हाल होगा मैं सब्सक्तर और कॉलर है क्योंकि अवा सब्सक्तर और नही कि आपकरार्न फेल होगाः दोल्सक्तर इसके मुझे विब गष्टा करती। जो लोग ग्रेसफुली एज करते हैं इतने मुझे अच्छे लिए अच्छे लिए अच्छे लिए अच्छे मेरे बचे जवान हो जाएं लेकिन मैं यंग लगूँ आइ तिंक जादा तर जादातर खभादेझने गे जाओ थे यह यह सीनयर्यो जाइज़ी जादा है कि यार मेरे बच्छे मेरे जुतने है और मैं लिए ज़्वा उन जासी लगो तो जल्दी पच्छे पैदा कर लो, एनरजी होती है आपके अंदर, आप जादा इन्वेस्ट कर सकते हो, वो बात बड़ी सही है, के अंदर, उसके एनरजी है, तो इनका जवाब है क्योंके मैं तो चोटकों की तरफ तो जादा जादा जानी सकती है, एक है कि अर्गन और का इस्तेमाल फ्रिक्वेंटली करें ताके धुएनस भी खतम हो, और रिंकलिंग में भी थोड़ा हेल्प करता है, प्रिवेंशन इस बेटर देन क्योर मिलकुल मिलकुल अर्ली अगर यह स्टार्ट कर देते हैं तो शायद इनको आती ना इतनी जल्दी किया जल्दी है फॉर्टीज की एज में भी अच्छा वैसे कुछ लोग तो मैंने ट्वेंटीज में भी देखे हैं के रिंक रहते हैं जो कि उसी वक्त विदिन 3 देज आपको रिजॉल कर लेता है लेकिन बोटॉक्स का side effect में यह कहूंगी कि यह थोड़ा महंगा है और आपको हर चार से शे महीने के बाद रेपिटिशन की जरूरत हो सकती है लेकिन amazing effects, we have not seen any side effects with botox. तो हमारी एक पर्मारी एक पर्मारी एक प तो कोशिच करें laugh lines तो हम control नहीं कर सकते हैं लेकिन frowning जो है यह tension यह करके focus करके देखना अकसर लड़कियां बहुत करती हैं यह नहीं बहुत करती हैं तो keep yourself relaxed. अपने muscles को आपने relax रिखना है ताके muscles उस जगा पे permanent जो हैं वो contracted phase में आ जाते हैं तो then the treatment only we are left with is botox. आपको और honey लगा के तो lemon को rub करें आपने जो line उनकी परड़ी हैं तो definitely कुछ ही दिनों में इनकी lines काम होना शुरू हो जाएंगी अच्छा एंपर lemon को honey में उसके आपर rub करना शुरू कर दें दो से तीन दफा करें और daily करें खुद ही इनको फर्क नजर आएगा कि इनकी lines हरतम होगी लेमन और honey को मिक्स करें प्ली से कर ली जागा यह करने से पहले क्योंके रूड़ा सा करके यह बड़ा एफेक्टिव होते हैं सारी चीज़ा लेकिन आपको पिस्किन टाइप जरूर देखनी पड़ते कुछ लोगों कि स्किन पर lemon के सब्सक्रा होता है तो से reaction हो जाती है तो पाइच टेस्ट थोड़ा से अब फ्सक्राइब इपना है और यह वस्किन आपनी यूज़ाग इपनी यूज़ाएफ इस वेरी गोड अच्छा मनू का हनी एक सपेशल हनी होता है इसकी स्टु पी मिलतनी इंच कर मार्केट में कॉस्मेटिक से भीलेबल नहीं सब्सक्राइ मनुका हनी आराम से मिल दो मनुका हनी मिल जाए टाइम एक टोट का मेरे पास भी है इसके लिए जो मैंने देखा तो है बड़ा काम करते हुए लेकिन मैं पहले इन लोगों से बात करके फिर आपको बताऊंगे चोटी से बात के बात यदिति के टाइब प्रिव इसके लिए विए विए लिए वर्यारा के टाइबुश्यू है पर यद्यू अजिस्ट से अविए लिए अचितिक टाइब युका है थे आप टाइम प्याज आगे आ जाए कया बना रये माच? यहाज हम बनना रहे है कव बना रहे है कवुबवयृ ड इसमे रहु चिकें चाहिन동 मुन कोईट में चाहिन्स, इसमे मेंदूीर करें में हाए थेस्टाुन, इसमें आपको बना रहे हैं तुर्टल अपरकें प्ताहिँ आपको डिल के वाला थीकल, ग्रेंचिली एग, चिली सोस हे, खर्न फ्लोर, वनागर, सस्मी, चीज, मौजज़वला चीज हे, और श्राइड के बेंचिंग, स्वय सोसे, वस्टर सोसे, और कोकोनेट औल, एग होंगे, जार्लिक होगा, ये एलिव ऑलिव, जार्लिव एलिव, मस्टर् मेर इनल से एक ऐसे काया है। जो आपरल ज३री मौन परिकल जवाड़ जाएं Wenn You एक क्रेंस में धुकिन कोड़ी जाता है, और परिकले अटेक्वि करना गषाया है। आप कोई डीफ्राइ कुछ बनाना चाहरे हैं, रेसिपी तो वहाँ पर तो आप जो है तो डेफिनिटी ओले ओल आप यूज नहीं कर सकते हैं, क्योंकि उसका जो है तो स्पोकिंग पॉरिट का मसला आ जाते हैं, आप नॉर्मल कुछ सैले ड्रेसिंग बना रहे हैं, या कुछ जाए नहीं कर सकते हैं, तो अल्व औल पर लोगों का यह चाल होता है कि शाहिए यह कैलोरीज नहीं होते हैं, जित्धे के दूसरे ओल लाइं नाइप, वही नाइन किलो कैलोरीज पर वाइड करता हैं, लेकि उसके और हेल्थ बेनिफिट्स इतने ज्यादा हैं, कि हम इसको अजय को अजय को आजय को आज कमपेर टो दूसरे और उल्ल को ज्यादा रिकमेंट करते हैं, और आफ जो पूद्धिट्रा यूज करी ने सकते हैं, कि आफ उसमें फ्राय करेंगे नियाबने बस छाड़कना है उपर तो आटमाटिकल उसके क्वान्टिटी जो है, अच्छा मैंने पड़ी थि कि अगर आप देसी की को भी जादा आप यूस करना शुरू करने जादे इस्तिमाल आप करने एक्सेसे मांट तो वो पी आप के बेट को रीडियो करता है अच्छा बिज़ देसी मखन होता है इसके बारे में भी यही सुना वा है कि having a spoonful of मखन अब देसी मखन आपका आपका खालस मखन है उसको कहते हैं कि वहाप को रोज वाज देशन पर जाते हैं तो हमारे हां कोई भी बहुत चंद गिने चुने लोग होंगे जो प्रॉपर डाइट प्लान को पूरा पूरा पॉरा करते हैं यूशली लोग फाके कर रहे होते हैं तो अब आपके कर रहे हैं तो आपने कहीं ना कहीं से तो निजिशन अपनी पूरी करनी है तो उसके अंदर ये देसी घी मखन ये वाली चीज़े जहां पर आप लैक कर रहे होते हैं उनको पूरा कर रहे होते हैं और लिंसी डोल मेरे खाल से ये फैक्ट रिड़क्शन में अगर 5-10 kg आप ओर बेटे हैं तो दें में एक दो दफ़ा यूज़ करना चाहें तो आप कर सकते हैं अच्छा मैं मैं जिसकी बात कर रहे हूं मैं तो आपने अगर चुपडी रोटी खा ले तो वह भी जो है मैं तो भी जो है मैं तो पूरी बहुत जादा पसंद है और चु मैं जिस तर उस दिन बदा रही थी कि मैं शॉपंग के लिए गई और मैंने सोचा आज सिर्फ हिल्डी खाना लेकर आना है तो चंद ऐसी चीज़े होंगी जो आप कॉन्फिटेंस से उठा सकते हैं कि अच्छा ये भी नुकसान देनिया निए वरना हर चीज में प्रिज़ जिस चीज की शेल्फ लाइफ जो है वो हफते से जादे उसो प्रिज़ जरूर होगा इस पे जरूर प्रोग्राम रखना कि प्रिज़ आपको क्या-क्या मसले कर सकते हैं तो बिल्कुल बिल्कुल और कुछ मिलता ही नहीं है मतलब I was telling them I walked out with एक organic vinegar की bottle ठीके और एक दूथ ज आप ले ले तो फाइदा दे देती है लेकिन इतना मुश्किल है और यह हमने अपने लिए जंदे की convenient करने के चक्कर में बहुत जादा मसाइल बना लिए वरना यही देसी की यह सब कुछ जुथा कितना असान हो जाता आपके लिए क्यों जब्स आपके लिए हम देसी की के अज़ करने लिए लोगों में हर किसम की प्रॉब्लम होईगी है किसी कुछ बड़ प्रॉब्लम में किसी कुछ है तो वह रिल्दी फूद नहीं लेगा वो लेगा नॉर्मली अच्छा ठाटनिंग फूद नहीं लेगा तो इस वज़ज़ से यह बड़ा वह बहुत के लिए दूसरा इसका टेस्ट भी बहुत अवर्वल्मिंग होता है देसी की का फौरण आपको फील हो जाते है इसके इंदर देसी की है अगर देसी की यूज़ भी करते हैं तो वह जाते हैं आजकल वह बड़ी प्रॉब्लम है हाईजीन की एडियस में वह जो बनाते हैं लोग बना नहीं हो, अईकल समें डोगाते है झांजने आखे सेयरे हो ज्टाइस हएं जरूर लगाते हैं यूली नहीं होता है है मिने मेरे केस दूप यूल्म मैद नहीं होता है Wenyaöst कराज आज बादा चलके हैं, अब चाहां सा वेट रीज्टी ते ती जैए और छोड़ने के बाद, पर बाद शोरने के बाद, ऑस बेखने शुग लुग को यह. तो दो ऐसी चीज़े जो बहुत जादे ड्रासिकली एफेक्ट करते है ये मारिनेशन के बाद हमने कावगोई चिकन जो है वो डाल दिया इसके मारिनेशन पूरी हो इसके मारिनेशन जो है पुरिंच चिली वस्टर सॉस गरलिक सॉल्ट और मस्टर पावरे ठीक है ठीक है और जो हम सेसमी होल जीकन के इसमें कांफ्रोर भी डाले इसमें सॉल डाले है तोड़ी सी ब्लैक पर डाल दिया ठीक है अभी इसको हम पैन में पाटी तो फिर उसके अंडर पाकी एग्ड़ेंस अच्छा एक चीज आपने शुरू में बताई थी दो एक तीन तरह के ओल्स ओते ह गोल जो है वो है बेबी ओल जीक्वार जगा अगर आपको नहीं मेकप रुआप मिल रहे है तो कहते है गर बेबी ओल यूस कर लो तो उससे जो है वोटीन को जाता है तो झा अच्छास को यूशा थी तो मैं यह जन्ने भी Oils शवार देत करे एज इसमें से कॉन से कॉन से करें अगर और जिसके ओपन पोर्स हैं और जिनकी पहले अकनी की हिस्ट्री रह चुकी हो वो और बिल्कुल फेस पे ना लगाएं अच्छ मेरा यह मश्वरा है कि इसके लिवेंडर इस वेरी गुट कि लिवेंडर ओल बेबी ओल डेफिनितली इसमें विटमिन E बहुत होता है जूजूबा ओल एक होता है वो कि लिवेंडर बहुत अच्छा है एक एक वेर्ज अफूट जिसका एक है और नों की इसका एक है और नों की अपरिशिशन में भी इफरेंट अच्छा इसका जब शुरू में द्रयाफ किया गया था मॉर्चन ओल तो एक इन बंदा था जो मत यहां पर ओरतों की इसके अच्छा इसके निदी खुबसूरत क्यू है तो पिर वहां से अरोंने द्रयाफ्त किया था मॉर्चन ओल और वो मॉर्चो के छोटे से कस्बे में गया था और वहां से यह special extract उसका प्योर ओलो तो जहां से मिलता है अच्छा और यह खर इंपर्ट क्या जाता है तो आजकल तो ऊज़ी अवेलेबल है क्योंकि वोल्ड़ बहुत जादा यूस हो रहा है बलकुल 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 बहुत जैदी फोई है इस वेल्ट अर्गना सबसे जादे एक प्राइबल से मॉर्चन और इसके जो है एक शांपू है विच इस इस जो बात कर है यूज आरे शांप नोगों में से को सब्सक्री हूं कर दो ठीक हैती निचा को मुझे कोई तोटका थेँ तोटका नहीं बताओंगे बलके पूछना चाहूंगी जएके सरफ मुझसे सवाल पूछते हैं कोई कोई मुझे बताता नहीं है पूछे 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 आपके शोव बड़े टॉक्लास जा रहा है में बड़े हमत अंगोश होकर सुन रही हूं थेंक यू जी तैंक यू जी जिनकी एज I think 40 प्रेस थी उन्होंने सवाल किया था चे मेरी एज इसनी है और मैं बुरी नहीं होना चाहती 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 और मैं जब हस्ती हो तो मेरी अंडराइज लाइं पर्ट जाती है तो उसका रिप्लाइ इतना स्पेशल आपने नहीं दिया वो एक एक्सपर्ट नि याज ताइं मेरी एज ओनी जो है वो 27 है तो हस्ते वे हाँ, खली है जब हस्ते तभी लाइं पर्ता है पर्मने लाइं लावा भी कोई बताएं ज्यामा को है फो अपशे एक हम ने आपको वो हनी और लेमन वाला बता था लेकिन उसके लिए आपको हम लिकन पी इसके ठीक है हम आपको सिनफ टोटका नहीं हम आपको खुराक बिता जिससे आप रिंकल्स को जो है अवाइड कर सकते आप अब पे 27 अजवान जहान हो इस परिशानिया लेने की जरूरत नहीं इस बंदा इसमार है बंदा हस ही नहीं सकता है coupon कैसे ठेप लगा पूच्चा झाल शुल कुछ ए ख़िया अच्छा है तो और रिकमेंड के एक आप जापन के आप आ। 211 करें जो है वो जैसे सढजी और मेंडरी में फॉर्टि अबिया आ पॉपियो गए ठीटियों कि दिया मादरी यूज यूदा जाती है। में ठोया सब्री ठीक है जी ठीक आपको बताते हैं एक तो उन्होंने कहा है कि जिनको कॉलिस्ट्रॉल हाय हो उनको कॉन सा ओई यूज करना चाहिए और दूसरा रिंकल्स को अवाइड करने के लिए फाइन लाइन्स को अवाइड करने के लिए क्या खुराक होनी चाहिए ये भी उन्होंने पूछ लिए ये दोनों चीज़े हम आपको बताते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बात कि अपने टोटका काउंटर पे इस वक्त और हम जो है कुछ चीज़े बनाने लगे हैं यहां पर जो के आपके लिए मुफीद होंगी इससे पहले हमारे साथ जो यहां पर जिनके उपर हम इस्पेरिमेंट करेंगे असलाम अलेकूम कैसे हैं यहां टीक आक्षर मारी हैं आपके स्कुन तो ऐसे बड़ी हुबसूरत है माशा आलला मेकप तो नहीं किया वा नहीं अचिस किन पर प्रॉब्लम्स होते हैं यहां तो फिर दुन पर इसके बड़ी पसंद हैं ऐसा हैं एक प्रॉब्लम जो मुझे ह का नारे है जो हम लोग आज दू चीजे बना रहे हैं एक तो हमने हमारे पस टाइम थोड़ा कम था इसलिए हमने आएल बनाना था वह मैं आपको इसका बता दूँआ यहामने एक और बनाया है अभी फ्रेश फ्रेशी इसका हमने क्या करना आप सर्सों का तेल ले कोई भी अगर आपने एक पाव सर्सूं का तेल लिया उसी में आप एक पाव मूलियों के पत्ते ले लेंगे अच्छा ठीके जब वो पत्ते ब्राउन हो जाएंगे जब वो पत्ते ब्राउन हो जाएंगे जब तक आप बना रही है जब वो पत्ते ब्राउन हो जाएंगे तो आप चु आप यो जो आयलिये इस तरह को हो गा कर ना खेक है ठीक है ठीक है ठीक है केश्टर है के 2-3 ड्रॉब ढालगी यह एक ऐससंस का सब्सक्तर है कि आप है हे ड्लों को परभलम होता है हमारा हेड बहुत ज्यादा है अच्छा अगर आप यह बनाए आप यह टू से थी टाइम यूज़ करें आपका टू टाइम के बाद आपका हेर फॉल आसे स्टाप हो जाएगा आप सोचेंगी भी नहीं है कभी हेर फॉल ता मेरे अच्छा जबर दर उसके लावा आपका जो हेर फॉल के बाद क्योंकि हेर फॉल स्टाप करेगा उसके बाद आपका जो हेर ग्रो करेगा डयाटर फॉल करेगा टाइंड्रा फॉल करेगा यह सारी चीज़ आप इसको मैजिक ऐसकते इसके होगए जो आज पर पाका बहुत जूरूर थी सेक नंब बनाएंगे हेर मास्क कि एक इसलिए कि इस लिए क कर दाने कर दो जाएफ नायो तसमे या उसमें आपने जैटून के तेल लिया तीकितां जितनी आपने माइणीसलिया है अपना ही आप अलोवेरा जेल लोगे तेक अब अबने निकाला वाता वान एफ टेबल स्मून अलोवेरा तो बहुत अच्छा है आपके बालों के लिए इस जिस्ट इंस्ट प्रोटीन आप जूट्स पर लगा लें आप बालों के उपर हमेशा जो है जो एक दफा बाल खराब हो गया एफ आम नौट रॉंग एक कलत फैमी में आपकी दूर कर दियू कि एक दफा आपके ग बन चोट है उनको कटवा दिया आपके बड़े लगते हैं छैक जब अवन को निगए प्लॉब नहीं करेंगे आपके बालों के बडेगी बड़ेगी बड़ेगी बिल्कुल ठीक है इसको मिने मिक्स गली कि आपके घ्रमास के इसको हम एप्लाइ करेंगे अब इनके बालोंं तो इसलिए एप्लिकेशन करना बता रही हूं कि आप उसी तरह से एप्लिकेशन करो ताकि व रूट्स तक जाए ठीक है यह तो मर्शल एंके बाल काफी घने है मुझे थोड़ा हो गए इनके बस हैट पे लगाएंगे वैसे अगर आप में लगाना आप लेंट पर कभी भी मास तब तक ऐसा करें जब तक हम अप्लाइ करें आपको साथ साथ दिखाते हैं जोने सवाल किया था मेरी ने अगर आप उसका जवाब देदे हमें अब दो ग्वेस्टेंज जो थे तो कॉलर ने पूछे थे एक तो नोने कहा था कि मेरी मदर का कोरिस्ट्रोल लेवल जो है तो बहत जादा है दूसरों ने ओपहरा की थी ती अब आम तोर पर ही होते है कि हम एप लडीय और फटील की बात करते हैं लडीयल होता है जो हमारी पर हैद ये हमारी बाडीय दोौह फॉते हैं और फें हमारी पर है यानी high density ले पर प्रोटीन होती है हमारी पर हमारी बाडीय बौटी में होता है तो इसका मतलब है कि आपकी बाडीय बी ज्यादा हो हो रहा ह्यों को अपने एचडीयल को बढ़ाना है उन पने फूट छोने स से जब इसाए सबसके हैं जो इस साथ हो पर डाइट रखाली के साथ में और उसाए को जानता साबल है कज चाहिए ज फ्रूट अ चाहिए थाकर गाद अजिए करना चाहिए जाए बएका ऊिर्टारोडी के तो रोल्स चाहिए वी ठीश करना जयुकित नार्मल प्लांट उन को चाहिए अंड्विटरों को प sm कि आर्मेरी वर्गोग्स को चाहिए और ऑफने की साथे को में सेतरिस्टाइदूराने हमें उनका क्या है वो भी ठीक है वो भी हमारे पास तोड़े unsaturated है थो हो जाते हमने saturated fats को हमने use को हमेशा है विल्कुल हमने unsaturated या जो polyunsaturated तो फिश ओयल भी आ जाता है Omega-6, Omega-9, Omega-3 आप तो ओमेगा की सोने होंगे वो सारे हमारे पास monounsaturated या polyunsaturated और उल्स होते हैं बिल्कुल, quad liver oil को तो वैसे भी आप इस्तिमाल करें, it's very good for you अच्छा, रिंकल्स के लिए भी जो है, वो कुछ बता भी वाइटमिन E के, या पर dietary जो supplements होते हैं, जो safe हों, उनका यूज़ आप करें तो हम बालों पे ऐसे लगा दें, उपर लगा दें, बिल्कुल, हाँ, सही यह जिस्त बताने का मकसद सरफ यह था कि आपने बालों के अंदर इस तरह से रूट्स में लगाना है और आपका olive oil भी आगया, यह तीनों चीजें इतनी जबरदस्त हैं, कि अगर आप यह तीनों चीजें मिक्स करके आपने बालों पे लगा रहे हो और इनका सब का अपना एक फैक्त है, रिजल्ट है और राए बालों को भी जो बड़ा नरिश करते हैं मतलब सेंपल आपको कुसी भी चीज के जूरुत नहीं है, आप सिर्फ यह अपने घर में ही लगा लें वीक में एक दफ़ा आपको जब वीकेंड आरा आपका चुटी है आपने बालों पे लगा के आपने अदा गहंटे इसको छोड़ देना है अदा गहंटे के बाद आप इसको वाई शोड़ कर लोगे अब आप मिल्क लोगे, इसम्पल आप इसमें कोई भी ऑईल डाल दो अगर आपके पास बादाम का तेल है आपके पास लुएंडर आपके पास जटून का तेल है कोई भी तेल जो घर में अवेलिबल है उस टेल आप वो तेल के कुछ ड्रॉप्स आप इसमें डालोगे और आप इसे अपने हाथों का मसाज करोगे हलका हलका ठीक है ये इतना जबर्दस क्लिंजर है लेकर दूद के साथ तो किसी चीज़ का कंपारिजन नहीं कर सकते है ठीक है तो अगर दूद में आपको ये कोईल डाल देते हो अगर लेंडर आइल मिल जाता है तो बेस्ट है अग अपने हाथों को साफ्र करें और आप इसका मसाज करें अगर अगर हमारे पास सबी टाइम का मोगा वरना मैं आपको अफ्र बिफॉर रिजर्ट दिखा सकती है एक हाथ पर दूसरे हाथ पर करके छोड़ दो आप अपने दोनों हाथ मैच करोगे तो आपको दूसरे हाथ से यह मेरा हाथ है जाए नहीं से घर हाथ नहीं होगे एक पडाम से गण रुए से तेट अपने हाथों को साफ रिखे इनका पेश नहीं हो बुछ हमारे बुल्प मतलब होती है के ऑई स्किन में हो जाता है नहीं पर दूद आपको साफ निए डिर करेंगे तो उविसलिंग करे और अगर उसका असर होता है तो प्लीज हमें फीडबैक दें नहीं होता तो भी हमें बताएं ताके हम बाकी लोगों को भी जो है इससे वार्ण कर सकें टाइम एक छोटी सी ब्रेक ब्रेक के बाद वापस आते हैं हमें का फेमिस डाइट प्लान बोर्ड के पास इस पर कर आज हम आप क्या बताने वाली है कुछ चीज ऐसी होती हैं जिसमें कि हम एक्जेटली डाइट प्लान पे तो नहीं जाते हैं लेकिन वह चीज होती है कि कुजे में दर्याब बन करना हम जो इतनी देर से बाते करें तो इस चीज़ों को मैं एक जगा पर डाल दिया कि डाइट के हवाले से जो हम डिफरेंट उस वक्से बात कर रहे हैं कुछ हेर के हवाले से मुखलिफ मैंने थोड़ा सा मसल पेन को जो है तो देखे है जो कि विंटर जैसे आती है तो लोगों को बहुत जादा होता है स्टिप्ने सो जाते हैं खासकर जो बुज़र चो कि कुछ खाने में ऐसा बताएं कि हमें भूख कम लगे हैं तो अगर इसको आप एक नॉर्मल क्वांटिटी में यूस करें तो आपक एक तो वेट लॉस होता है जाहरा आपकी अपिटाइट कम हो जाती है आप कम खाते हैं तो रिजल्ट आपका क्या होता है कि उस पे वेट अधुए टाउस की तरफ आप जाना शुरू हो जाते हैं आपने एक लास ने नहें है ग्रेपफरूट जूस का जो कि नॉर्मल आपको एजी मिल जाता है तो अदो से तीं ड्रॉफ्स आपने क्या करने है कि लेमन के आपने इसमे अट करने है और आप रपने इसमें तेबल स मैंने अक्सर लोगों को देखे हैं कि सुमा उठते ही सबसे हेली थी लेमन पानी जो है वो पीना शुरू कर देते हैं तो नहीं हार पेट कप भी भी आपने लेमन वाटर आपने नहीं पीना वाटमेन C होता है ऐसे टिग होते हैं आपके जो स्टमक है स्टमक लाइने को डेमिज कर सकता है तो आपने कोई वेंड बीट्वीन दे स्नैक्स या मीज़ आप ग्रेफफूट जूस के साथ में ग्रेफफूट अगें वाइटमिन सी की बहुत अच्छी सोर्स है एक तो आपका नेर्शली आपको भूख कम लगेगी आपको फ्रेशनेस रहेगी और जात में आपका वेट भी कम होता रहेगा लेमन की वज़े से और ग्रेफफूट जूस की वज़े से सेकंड चीज हमने यहां पर देखी कि मसल पेन जो कि अब भी हमने बात की थी कोई भी आपको प्रॉब्लम हो जाती और आप हलका मसाज करना चाते हैं अच्छा आपने मसाज एक दम से खुद नहीं करना हमेशा पहले अपने डॉक्टर से पूछे क्योंके बाज़ा का कुछ मसकुलर पेन ऐसे होते हैं कि जिसमे मसाज भी रिकमेंडेड नहीं होता तो अगर आप उस सूरत में मसाज करें तो डेफिनेटी आप अपने आपको जादा खराब करेंगे अगर आपका डॉक्टर कहता है कि आप मेडिकेशन के साथ में आप थोड़ा सा कोई मसाज वहरा भ अबड़ी एजी अवेलिब हम अप पैपर मिंट तो थीव एक को अच्छे हैं और इसको अपकी इन आपकी इन आउर्म करेंगे चो कि जो भी अप हल्का सा गर्म करें चो मसकुलर आपको पैन है जिस चेका है वहां पे हल्का सा आप इसको मसाज करें ये जॉइंग पैन्स य कुछ आइटम्स इसमें ऐसे हैं जो कि एजिली नहीं मिलते घरों पे नहीं होता है या वो लोग जो बहुत दूर एरियास में देख रहे हैं वहां को ब्लैक पैपर आयल या रोसमेरी आयल नहीं है तो कोई भी चीज़ जैसे आप जिंजर उठा लें सिर्फ एक अद्रक आपन बिल्कुल आपका खत्म हो जाएता है ड्राइ स्किन के लिए इसके साथ बोही चीज़ है कि मैं विंटर्स के हवाले से बात करी हूं आपने यह चीज़ करनी है कि दो सूर्ते हो सकती है जैसे हम पैच टेस्ट की बात करें तो सिंसिटिव एरियास में कोई भी चीज़ आपन पर आपको परच्टान व परच्ट है कि दो आपने क्या क्या किया अद्या है कि 4 टेबल्स पून आपने ब्राउं शुगर के नॉर्मली वाइड शूगर होती है ब्राउंड शूगर को अपने अच्छा से प्रेश कर लिए उसको पाउडर फोर में बना लें लिना इसको यही आप जो आपने भी मिक्स्टर बनाया है यह आप ऐसे भी खा सकते हैं नहीं तो खा ले तो यहीं तो यह दो खाले तो उस सूरत में होगा क्या अपको एफेक्टिव उत्ना ही होगा लेकि नुटान आपको जो है तो यह नहीं देगा तो विंटर से बड़े मज़े माची चीजे अंवने हमें बढ़ा कम टाइम तो और यह जो एक्रेडविलिटी व आपको मिल जाएंगे, यूट्यूब पे हमारा ओफिशल चानल है, वहाँ पर आप आप जाके सारा कुछ रिपीट में भी देख सकते हैं, अगर आपने कुछ मिस्स कर लिया है, आपके कुछ SMS आये वे में जल्दी से पढ़ लूँ, जिसके सबसे की फायदे मंदूर ने बताय है कि मैं कास्टर ओयल यूज करती हूँ अपनी आई लाशिस को बढ़ाने के लिए, और एक वीक में मेरी जो है आई लाशिस जो बढ़ गई है, हिरा मीरपूर से कह रही है, यह बिल्कुल हंड़र परसेंट ठीक चीज है, आपने बिल्कुल सही कहा है, यहाँ पर आपने अब बोल दिया, उनको हम बुला भी लेंगे, थाइक यू सो मच फर बिंग एर, थाइक यू रॉक्टर, थाइक यू अब्यूर्टिशन, थाइक यू ने आपको जित्ती भी चीज़े बताएं, हमें प्लीज दुआये दिया करें, अगर वो नहीं काम करती तो हमें वार्न क कर दें, ताकि हम उसको रिपीट ना करें, एंड थाइक यू सो मच पर वाचिंग आर शो, अल्ला ताला हम सबको अपने अब जोमान में रखें, आप समय लगात होगी, इन्शालला कर, तब तक के लिए, अल्ला हाफिज. अल्रा थाइकर वार्न कक स fundo ना करूँा प्सक्वार, वाचिन ना तो हमें, ऐद राइकशो, अल्रा वार्न कर यूस, तो हमेर्स, अल्लाइक काम कた देंग frequently तो पूसके आमस्आपनला, ऑंसे कामरी चेया जार्न करोоловीतicket 250-17-265 critical22 झांप मने जो आइकि 2058 topics.